नमस्कार दोस्तों, आज फिर से एक बार सामाजिक विज्ञान बिहार मॉडल सेट जो जारी किया गया है 2021 का, उसी उसी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोगों ने कर लिए थे और आज हम फिर बात करेंगे सामाजिक विज्ञान के सब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में, यानी लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में। तो आज देखेंगे हम सोशल साइंस के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में। उससे पहले आप सभी को बता देना चाहते हैं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और इसमें देखिए इतिहास में जो है एक से छः तक लघुत्तरीय प्रश्न है और तीन प्रश्नों का उत्तर देना है, प्रत्येक कितने अंक के, दो अंक के निर्धारित है, ठीक है। इन छह प्रश्नों को आज इस वीडियो में देखेंगे और साथ ही साथ सात आठ जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है इतिहास के, उसको भी इसी वीडियो में देखेंगे। पहला प्रश्न था, राष्ट्रवाद को परिभाषित करें। तो राष्ट्रवाद क्या है? देखिए, राष्ट्रवाद समान अर्थों में राष्ट्रवाद का अर्थ होता है लगाव की भावना या विकास, लगाव की भावना का विकास करना। या दूसरे अर्थ में कह सकते हैं राष्ट्रवाद एक ऐसी भौगोलिक, सांस्कृतिक और सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों को एकता का वाहक बनाती है, ठीक ना। अगर आप इतना लिख देते हैं तो आपको एग्जाम में दो मार्क्स मिल जाएंगे। क्रांति से पूर्व रूसी किसानों की स्थिति कैसी थी? तो रूसी किसानों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी, क्योंकि वहाँ का जो राजा था बहुत ही निरंकुश था, इसी वजह से, और उनका पास पूंजी का अभाव था, ठीक ना। और वे कर्ज यानी कर के बोझ से दबे थे। अगर आप इतना भी लिख देते हैं तो आपको एग्जाम में दो मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक ना। अगला प्रश्न है, दांडी यात्रा का उद्देश्य क्या था? तो दांडी यात्रा का मुख्य उद्देश्य था यानी समुद्र के पानी से, किसके, समुद्र के पानी से नमक बनाकर किया, नमक कानून का उल्लंघन करना या नमक कानून को तोड़ना था। अगला प्रश्न है, गुटेनबर्ग ने मुद्रण यंत्र का विकास कैसे किया? तो गुटेनबर्ग जर्मनी का निवासी था और जैतून पेरने की मशीन, यह एक एक गन्ने गन्ने पेरने की मशीन की तरह रहता था, उसको प्रिंटिंग प्रेस में ईजाद किया, मतलब प्रिंटिंग प्रेस में बनाया। इस छपाई मशीन को पेच की सहायता से लंबा हैंडल लगा होता है तथा पेच को घुमाकर प्लाटेन, प्लाटेन बोर्ड की लकड़ी या इस्पात को गोले की कागज पर दबाया जाता है, ठीक ना। खांचे का उपयोग करके अक्षरों की धातु, जो खांचा बनाया जाता था अक्षरों के लिए, और उसके बाद इसके धातुओं को क्या किया जाता था, अक्षरों की धातु की आकृति में ढाला जाता था। और रोमन वर्णमाला के 26 अक्षरों को टाइप बनाए गए। कितने अक्षरों को? 26 अक्षरों को टाइप बनाए गए। और इन टाइपों को घुमाकर यानी मूव करके, ठीक ना, मूव करने की भी व्यवस्था की गई। इसीलिए गुटेनबर्ग छपाई मशीन को क्या बोला जाता है? Movable typing printing machine, movable typing printing machine कहा जाता है। भूमंडलीकरण को परिभाषित करें। भूमंडलीकरण राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, वैज्ञानिक, सांस्कृतिक जीवन के विश्वव्यापी संयोजन का, विश्वव्यापी संयोजन की प्रक्रिया है जो विश्व के विभिन्न भागों के लोगों को भौतिक और मनोवैज्ञानिक स्तर पर एकत्रित करने की, एकत्रित करने का सफल प्रयास करता है। अगला प्रश्न है, All India Trade Union Congress, All India Trade Union Congress की स्थापना क्यों हुई? आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक मामलों में मजदूरों के हितों के लिए। किसके लिए? मजदूरों के हितों के लिए रक्षा, मजदूरों के हितों के रक्षा के लिए 1920 में लाला लाजपत राय द्वारा, लाला लाजपत राय द्वारा All India Trade Union Congress की स्थापना हुई। अगर आप इतना ही लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स। पहला दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी सातवां नंबर प्रश्न, उपनिवेशवाद से क्या समझते हैं? और उसी में एक और प्रश्न दिया है, किस प्रकार औद्योगिकरण ने उपनिवेशवाद को जन्म दिया? तो इसका उत्तर देखिए, पहले देखेंगे उपनिवेश क्या है या आप क्या समझते हैं इसके बारे में। तो देखिए, इस लिख दीजिएगा, आर्थिक हितों की प्राप्ति के लिए राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार स्थापित करने को ही उपनिवेशवाद कहते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद दूसरा प्रश्न है इसमें, किस प्रकार का औद्योगिकरण ने उपनिवेशवाद को जन्म दिया? तो नए नए मशीनों और कारखानों की स्थापना करना औद्योगिकरण कहलाता है। औद्योगिकरण के फलस्वरूप उत्पादित वस्तुओं को बेचने के लिए बाजार भी थी, साथ ही साथ वस्तुओं को तैयार करने के लिए कच्चे माल की आवश्यकता थी और इन दिनों ही आवश्यकताओं में यूरोप के लोगों को अपने देश के बाहर की दुनिया में पैर फैलाने पर मजबूर कर दिया। इस प्रकार के औद्योगिकरण ने उपनिवेशवाद को जन्म दिया, ठीक है ना। अगर आप इतना लिख देते हैं तो आपको पाँच में पाँच मार्क्स जरूर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न था कि रूसी क्रांति के कारणों की विवेचना करें। रूसी क्रांति के कारण निम्नलिखित हैं, जैसे कि राजनीतिक कारण, वहाँ के जो शासक था बहुत ही निरंकुश और अत्याचारी शासक था, ठीक ना, और उसने रूसीकरण की नीति लगाया हुआ था और उसके अतिरिक्त राजनीतिक दलों का भी उदय हुआ और खूनी रविवार का प्रभाव रूसी क्रांति पर पड़ा, ठीक ना। अब देखिए प्रथम विश्व युद्ध में रूस की हार, ये भी रूसी क्रांति का कारण था और जार निकोलस द्वितीय और जरीना की भूमिका से रूसी क्रांति हुई, ठीक है ना, और राजनीतिक कारण था। अब देखते हैं हम आर्थिक कारण। आर्थिक और सामाजिक और वैदिक और धार्मिक धार्मिक कारण के कारण रूसी क्रांति हुई थी। अब देखिए सामाजिक कारण था किसानों और मजदूरों की दयनीय स्थिति। वहाँ के किसानों की स्थिति इतनी दयनीय हो गई थी, वे इतने करों के बोझ से दबे थे कि उनकी स्थिति अच्छी नहीं थी, ठीक ना। और औद्योगिकरण की भी समस्या थी वहाँ पे रूस में। बौद्धिक जागरण, बौद्धिक कारण भी था, रूस में बौद्धिक जागरण था, इसीलिए वहाँ रूसी क्रांति हुई। और धार्मिक कारण भी था, धार्मिक स्वतंत्रता की कमी थी।